रामबाण इलाज है ये दो पत्ते। शर्त लगा लो, कमजोर नस, दबी हुई नस, साइटिका और Slip Disc Pain होगा सौ परसेंट ठीक। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को लेकर आए हैं जो दोस्तों आपके साइटिका, दबी हुई नस का एक कारगर इलाज है। इसके साथ ही Joint Pain, घुटनों के दर्द और गठिया के दर्द को भी बिल्कुल जड़ से खत्म कर देगा और आपकी इस समस्या का बिल्कुल स्थायी इलाज करेगा। दोस्तों इस नुस्खे को अपनाने के बाद आपको पहले ही दिन से इसका असर दिखाई देगा। और दोस्तों चाहे आपकी साइटिका की समस्या, Slip Disc की समस्या, दबी हुई नस की समस्या या कमजोर नस की समस्या, चाहे कितनी भी पुरानी हो, इन सब का ये एक कारगर इलाज करेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दो नुस्खों के बारे में बताएंगे और आपने इन दोनों ही नुस्खों का पालन करना है यदि आप अपनी इस समस्या का स्थायी समाधान चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले नुस्खे के बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों सबसे पहले नुस्खे के लिए आपने अजवाइन के पत्ते लेने हैं। दोस्तों आमतौर पर अजवाइन को खाने का स्वाद बढ़ाने और उसे डाइजेस्टिव बनाने के लिए मसाले के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल कई व्यंजनों में भी किया जाता है। अजवाइन अपनी खुशबू की वजह से जाना जाता है। अजवाइन सिर दर्द, पेट दर्द, जोड़ों के दर्द आदि समस्याओं को दूर करने में बेहद अधिक गुणकारी है। दोस्तों इसके बीज ही नहीं बल्कि इसकी पत्तियां भी आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अधिक गुणकारी हैं, क्योंकि इसकी पत्तियों में बहुत सारे विटामिन और मिनरल पाए जाते हैं। दोस्तों अजवाइन के पत्तों की यदि आप चाय बनाकर पिएंगे तो इससे आपके शरीर की पूरी बॉडी डिटॉक्स होती है। इसकी चाय पीने से सेहत संबंधी बहुत सारे लाभ हैं, क्योंकि इसमें fibre, calcium, niacin, manganese, folate और लेटिन जैसे तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो आपके शरीर को बहुत सारे फायदे देते हैं। दोस्तों यदि आपको Slip Disc, साइटिका या दबी हुई नस या अर्थराइटिस, जोड़ों के दर्द या घुटनों के दर्द की समस्या है, तब आप इसके पत्तियों का जूस बनाकर पिएं या फिर इसकी दो पत्तियों को हर रोज सुबह खाली पेट चबाकर खाएं। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके घुटनों के दर्द की समस्या, जोड़ों के दर्द की समस्या, गठिया के दर्द की समस्या, साइटिका की समस्या, Slip Disc Pain की समस्या, दबी हुई नस की समस्या, दोस्तों यह सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। यह हड्डियों की सूजन को कम करने में भी बेहद अधिक कारगर है। इसके अलावा ये जोड़ों और मांसपेशियों के दर्द से भी आपको राहत देता है। दोस्तों इसके लिए आपको सिर्फ इसके दो पत्तों को चबाकर खाना है। ये दो पत्ते जैसे आप देख रहे हैं, आपने इन पत्तों को हर रोज सुबह खाली पेट चबाकर खाना है और आपकी यह समस्याएं बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएंगी। या आप इसके दो पत्तों का रस निकाल के उसको एक गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर उसका भी सेवन कर सकते हैं, यानी जिस मर्जी तरीके से आप इसका सेवन करें। अब जानते हैं दोस्तों दूसरे नुस्खे के बारे में। दोस्तों दूसरे नुस्खे के लिए आपने क्या करना है, एक चम्मच methi dana का लेना है और उसको रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है, जैसे कि ये हमने रख दिया। अब आपने इसका सेवन सुबह खाली पेट करना है। इन दोनों के बीच में अजवाइन की पत्तियों को खाना और इस मेथी दाने के दोनों के बीच में आधे घंटे का गैप होना चाहिए, यानी आधे घंटे के अंतराल पर इन दोनों का आप सेवन करें और दोनों का सेवन आपने सुबह खाली पेट करना है। दोस्तों methi dana के भी बहुत सारे फायदे हैं और एक व्यक्ति को एक चम्मच methi dana बहुत है स्वस्थ बनाने के लिए। दोस्तों methi dana से पेट के रोगों को से आप बचे रहेंगे, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, दिल की बीमारी आदि में बहुत अधिक कारगर है। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस नुस्खे को अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर की बीमारियों से हमेशा के लिए छुटकारा पाएं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।